ऑलराइट, तो आज हम बात करेंगे कि आपको divorce क्यों नहीं लेना चाहिए। यस, तो हम बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में बिल्कुल जो रियल फैक्ट है ना, यानी कि जो बिल्कुल डाउन टू अर्थ जो असली में होता है ना, वो चीज़ डिलीवर करेंगे ताकि आपको ना समझ में आए कि divorce क्यों नहीं लेना चाहिए और क्या इसका एक्चुअल रीजन। लोग करते हैं ना divorce ले लो divorce ले लो, गुस्से में आके divorce ले लेते हैं, पता नहीं क्या क्या। Are you getting? तो अब मैं ये नहीं कह रहा कि आप बिल्कुल भी divorce ना लीजिए। अब divorce दो तरह के होते हैं, एक होता है म्यूचुअल कंसेंट से, यानी कि आपसी सहमत, हस्बैंड भी राजी है भाई divorce चाहिए, वाइफ भी राजी है divorce चाहिए, सिंपल। तो वो तो कोई दिक्कत नहीं है, वो आप लो बिल्कुल लो, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं। दिक्कत आती है उसमें जैसे कि हस्बैंड और वाइफ वाले में। अब हस्बैंड का मूड हो गया कि भाई मुझे चाहिए divorce, ठीक है, सपोज वो कहता है भाई मुझे चाहिए divorce, तो इसका नुकसान आपको पता है क्या है? एक तो social society, time wasting, money wasting, वो तो है ही है। जो एक्चुअल में ना वो पता है क्या है, वो ये कि जैसे कि जैसे ही आप मेन उसका divorce का केस फाइल करते हो ना, आपको छः महीने का टाइम दिया जाता है, ठीक है, ये तो है ही है नॉर्मल। फिर क्या होता है, चलो मान लो divorce हो भी गया, तो वाइफ को लोग सलाह देते हैं कि भाई तेरा divorce हो गया, मेंटेनेंस डाल भाई तू, उसको पहली सलाह यही देते हैं कि भाई एक सौ पच्चीस डाल भाई, एक सौ पच्चीस मतलब एक सौ पच्चीस तो डालना है, ओके। वो क्या करते हैं, एक सौ पच्चीस डालती है। आपका आपके पास नोटिस आता है भाई इतना खर्चा देना है, बच्चा है तो उसका भी खर्चा देना है, ठीक है, सौ लफड़े, फिर आपको खर्चा देना पड़ता है उसका, ओके, खर्चा देना पड़ता है। जो चीज़ आपके पास है ही नहीं उसके उसके लिए आप खर्चा दे रहे हो। जो चीज़ आपके पास थी तब तो चलो ये कि एडजस्ट हो गया, कुछ भी हो गया, समझ रहे हो ना। अब जो चीज़ अलग हो गई और वो आपको पर्टिकुलर एक उसमें अमाउंट लिख दिया भाई इतने तो चाहिए चाहिए, वो आपको देना पड़ रहा है। जो चीज़ आपके पास है ही नहीं उसके लिए आप खर्चा दे रहे हो। Are you getting? अब आप सोचते हो कि यार चलो पीछा तो छूटा, कुछ छूटा, ऐसा कुछ नहीं है, पीछा नहीं छूटा, वो तब भी आपकी वाइफ है, divorce हुआ है लेकिन मेंटेनेंस आप दे रहे हो। वो वाइफ तब आपकी नहीं होगी जब तक वो दूसरी शादी ना कर ले। Yes, according to law, law यही कहता है तब तक वो दूसरी शादी ना कर लेना तब तक वो आपकी वाइफ है एक तरह से। हालांकि वो बात अलग है आपके पास वो रह नहीं रही है, लेकिन आप उसको खर्चा दे रहे हो ना। आप इस चीज से समझो, आप खर्चा दे रहे हो, कोई रिलेशन है, ओके, जब तक वो दूसरी शादी ना कर लेना तब तक वो आपकी वाइफ है। अब दूसरी शादी का सीन क्या है, दूसरी शादी का सीन ये है, जैसे ही वो दूसरी शादी करती है ना तो उसका हस्बैंड वो हो जाता है, और मेंटेनेंस का ग्राउंड ये है कि अगर उसने दूसरी शादी की हुई है तो मेंटेनेंस नहीं ले पाएगी। Okay, are you getting my point? तो इस भूत को उतारो कि भाई हमें divorce चाहिए वगैरह वगैरह, इस चीज़ के लिए करते हैं कि divorce चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। तो आप एक बार ठंडे दिमाग से सोचिए, आपका नुकसान है, ओके। तो कभी भी आप divorce ना लीजिए। तो ये मैं आपको हस्बैंड की साइड से बता रहा हूँ। अगर कोई हस्बैंड बोलता है कि भाई हमें divorce चाहिए, divorce, इसका वाइस वर्सा भी पॉसिबल है, वो तब जब वाइफ अर्न करती है और हस्बैंड अर्न नहीं करता हो, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी divorce के लिए अप्लाई ना करो। ओके, पर्सनल एडवाइस। और जो फैक्ट है वो यही है, आपका टाइम वेस्ट होता है, छः महीने आपको वैसे लगते हैं, नोटिस पता नहीं आपको टाइम ही मिलता है कि एक बार सोच लो आप, कोर्ट आपको टाइम देता है छः महीने तक। जैसे ही आप एप्लीकेशन डालते हैं ना कि भाई हमें divorce चाहिए, तो वो सोचता है कि भाई क्या पता इनका मूड ही बदल जाए। ओके, वो म्यूचुअल कंसेंट में होता है जो बहुत जल्दी divorce हो जाता है, भाई हस्बैंड साइन कर दिए, वाइफ ने कर दिए, ठीक है भाई अब तो निपटाओ बस। लेकिन ऐसे में क्या होता है फिर दूसरा ये कि आपको आपका फाइनेंशियल बड़ा बड़ा खर्चा होता है, यानी कि जो चीज़ आपके पास है ही नहीं उसके लिए आप पे कर रहे हो। ओके, अगर आप कोई चिल्ड्रन है तो और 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 खर्चा, जो चीज़ है ही नहीं आपके, कोई गारंटी नहीं, कुछ नहीं, ठीक है, उसके लिए आप पे कर रहे हो। फिर सोशल इफेक्ट, दुनियादारी में divorce हो रखा है इसका क्या, फिर आप अगर कल को नई शादी करना भी चाहते तो यार सोचते हैं कि इसका तो divorce हो रखा है, पहली वाली पता नहीं क्यों छोड़ गई, क्या इससे कौन करेगा। ओके, तो काफ़ी इमेज बन जाती है लोगों के माइंड में। फिर मॉरली भी आप भाई, मॉरल देखा जाए तो divorce यानी कि ना अगर देखा जाए ब्रॉडली तो एक बहुत बड़ी टर्म है divorce, यानी divorce. ओके, तो कभी भी आप ऐसे चक्करों में ना पड़े, divorce वाइवोर्स वो बहुत जब हाई कंडीशन हो जाए, बिल्कुल आप पीक पॉइंट पे पहुंच जाए प्रेशर, तब सोच भी सकते हो आप, अदरवाइज ऐसे कोई फायदा नहीं है। अगर आप divorce लेते हो तो बिल्कुल कोई फायदा नहीं है, बिल्कुल भी नथिंग, आपका ही नुकसान है। ओके, नेक्स्ट प्रॉब्लम आती है ना, वो पता है क्या आती है, वो ये आती है कि जैसे ही आप divorce के लिए अप्लाई करते हो ना, तो कुछ ग्राउंड्स आपको प्रूफ करने पड़ते हैं। सपोज आपको divorce चाहिए, किस ग्राउंड पे चाहिए, वाइफ का कोई चक्कर है, वाइफ का कोई मतलब आप मेंटली टॉर्चर कर रही है आपको, कुछ भी कर रही है, are you getting, तो आपको प्रूफ करना पड़ता है। जैसे ही वाइफ के घर नोटिस जाता है ना कि भाई अब तो हमसे divorce चाहता है, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, उनको सलाह दी जाती है भाई आप एक सौ पच्चीस डालो। ओके, तो आपका divorce हो ना हो एक सौ पच्चीस लग जाती है, यानी एक सौ पच्चीस आपको मतलब नोटिस में आ गया भाई अब तो आपको खर्चा देना ही पड़ेगा। फिर क्या होता है, फिर वाइफ अलग ही रहती है, एक तरह से divorce ही है आपका। ओके, फ़ायदा है नहीं, जो चीज़ है ही नहीं उसके लिए आप पे कर रहे हो। ओके, ये तो वो बात हो गई ना कि होटल में खाना कोई और खा रहा है, पे आप कर रहे हो, तो भाई आप क्यों पे कर रहे हो, तो इससे अच्छा है कि divorce आप लिए ही मत। ओके, वो बात अलग है, आप खुद सोचते हैं कि यार वाइफ बार बार अपने हस्बैंड मतलब अपने फैमिली में जाती है, अपने ससुराल, अपने माँ के घर जाती है, जो भी बोलते हैं, तो उसके लिए हमारे पास सेक्शन नाइन है, आप सेक्शन नाइन अप्लाई करो ना, divorce क्यों लगा रहे हो। Okay, so I hope it is clear. Bye.